नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं आपके भरोसेमंद YouTube channel all exam guide guru पर। हम आपके लिए पर डे नए नए क्वेश्चन सेट पेपर लेकर आते हैं। उसी सिलसिले में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वर्ल्ड History के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। इस वीडियो में आपके लिए 40 क्वेश्चंस मिलेंगे एमसीक्यू पैटर्न में। हर प्रश्न का आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा। क्वालिफाइंग करना है अगर आपको एग्जाम तो कम से कम 50% स्कोर प्लस शेयर करना पड़ेगा आपको गेन करके हमसे, ठीक है। वीडियो को ऑल एग्जाम स्पेशल की तरह आप ट्रीट करिएगा, सभी दोस्तों को आप शेयर कर सकते हैं। और चैंपियंस जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आपका सहयोग हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है और वह सहयोग पैसे या किसी अन्य चीज़ से नहीं, सिर्फ और सिर्फ लाइक से होता है। तो लाइक ज़रूर करें, आपके द्वारा क्रिया हुआ लाइक जो है हमारे लिए मोटिवेशन का भी काम करता है, तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हर प्रश्न का आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा आपके लिए। क्वेश्चंस वेरी केयरफुल पढ़िएगा, फिर आंसर दीजिएगा, ठीक है। शुरू करें। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस देश ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? बतलाइए राइट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो है स्पेन ने आधिकारिक रूप से तटस्थ, मतलब उससे अलग रहते हुए भी रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। पृथ्वी शिखर सम्मेलन अर्थात पृथ्वी बचाओ का आयोजन किसने किया था शुरू? राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन पृथ्वी बचाओ जो है ये आयोजन यूएनसीईडी ने किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा स्क्रीन पर। वह देश कौन सा है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वह देश कौन सा है? तो वह देश है स्विट्जरलैंड, जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया गया है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसको संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाया गया है? राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो निम्नलिखित में से किसको, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रारंभिक गठन के अवसर पर संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा द्वारा निर्वाचित 5 सदस्यों को संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को क्या कहा जाता है बतलाइए।
चलिए देखते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को जो है ऑप्शन नंबर अर्थ समिट, पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहते हैं। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। दलबीर भंडारी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले कौन से भारतीय न्यायाधीश थे? बताइए राइट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं, तो दलबीर भंडारी जो हैं पांचवें नंबर के न्यायाधीश हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। 27 अप्रैल 2012 को किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा दलबीर सिंह भंडारी 27 अप्रैल 2012 को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश चुने गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हम्म। अगला प्रश्न है, आठवें नंबर का क्वेश्चन है, एक जीवित वस्तु पैदा हुई है, राष्ट्र संघ के बारे में यह कथन किसने कहा था? राष्ट्र संघ को एक जीवित वस्तु कहा गया और कहा गया कि राष्ट्र संघ पैदा हुआ है, ये बात किसकी, किसके द्वारा कही गई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा विल्सन के द्वारा यह बात कही गई थी कि एक जीवित वस्तु पैदा हुई है, राष्ट्र संघ के बारे में यह कथन विल्सन ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन कब हुआ था बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन जो है 18 अप्रैल 1946 को हुआ था। ऑप्शन नंबर 18 अप्रैल 1946 ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में उद्घाटन भाषण किसने दिया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो सैन फ्रांसिस्को में उद्घाटन भाषण जो है ट्रूमैन ने दिया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति किस सम्मेलन में मिली थी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान के अंतिम स्वीकृति की सम, अंतिम स्वीकृति जो है ऑप्शन नंबर सैन फ्रांसिस्को वाले सम्मेलन में मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा है। सैन फ्रांसिस्को जो सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो सैन फ्रांसिस्को जो सम्मेलन था 25 अप्रैल 1945 को हुआ था। राइट आंसर है option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। भारत कितने वर्षों बाद सातवीं बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो भारत जो है 19 वर्षों के बाद में संयुक्त रूप से सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया। राइट आंसर हो जाएगा 19 वर्षों के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व व्यापार संगठन जो है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को अस्तित्व में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश कौन सा था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश पोलैंड था। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव कब स्वीकार किया गया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महासभा में शांति के लिए एकता का प्रस्ताव 3 नवंबर 1950 को स्वीकार किया गया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आजकल संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की सदस्यता के विस्तार की मांग की जा रही है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो आजकल जो है सुरक्षा परिषद के सदस्य संख्या के विस्तार की मांग की जा रही है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। पूर्वी तिमोर सितंबर 2002 में किस देश के साथ संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पूर्वी तिमोर जो है स्विट्जरलैंड के साथ में 2002 में संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था। ऑप्शन नंबर 20 क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र को किससे वित्तीय सहायता प्राप्त होती है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ को सदस्य राष्ट्रों से वित्तीय सहायता प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस को संयुक्त राष्ट्र उपनिवेशीकरण समिति का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र उपनिवेशीकरण समिति का प्रथम अध्यक्ष जो है भारत को नियुक्त किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र चार्टर के किस अनुच्छेद में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रस्तुत की गई है या प्रयुक्त की गई है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र को चार्टर्ड में गैर सरकारी संगठन शब्दावली जो है अनुच्छेद इकहत्तर के थ्रू प्रदान की गई है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद इकहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। नीला हेलमेट शब्द निम्नलिखित में से किससे जुड़ा हुआ है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो नीला हेलमेट शब्द जो है संयुक्त राष्ट्र की शांति सेना से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1965 ईस्वी के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय संयुक्त राष्ट्र संघ के जिस महासचिव की भूमिका सराहनीय रही उनका नाम क्या था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय संयुक्त राष्ट्र संघ के जिस महासचिव की भूमिका सराहनीय रही उनका नाम था U Thant. Option number C इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा पदासीन सेक्रेटरी जनरल एक हवाई हादसे में मारा गया था? बतलाइए राइट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है पदासीन सेक्रेटरी डैग हैमरशोल्ड यह एक हवाई हादसे में मारा गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले पहले भारतीय बी एन राव थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस भारतीय ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश पद को सुशोभित कर देश का गौरव बढ़ाया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा बी एन राव भी बने हैं, आर एस पाठक भी बने हैं, डॉक्टर नगेंद्र सिंह भी बने हैं। ये सभी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश पद पर सुशोभित हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव हैं ट्रिगवेली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत ने कब भागीदारी, कब से भागीदारी प्रारंभ की थी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत ने भागीदारी जो है इसके गठन से ही शुरू कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाओं की संख्या कितनी है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाओं की संख्या है छह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसका मुख्यालय जिनेवा में है, इसकी स्थापना कब हुई थी बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसका मुख्यालय जिनेवा में है, इसकी स्थापना 1919 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति महासभा और सुरक्षा परिषद, ऑप्शन नंबर सी एक और दो दोनों ही इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना होता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या जो है पंद्रह होती है। अगला प्रश्न यह रहा आपके सामने। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का चुनाव कितने समय के लिए किया जाता है बताइए। चलिए देखते हैं। तो सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का चुनाव चार वर्षों के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न, सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सुरक्षा परिषद का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। अगला प्रश्न, सुरक्षा परिषद के सदस्य देशों की संख्या कितनी है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सुरक्षा परिषद के सदस्य देश हैं पंद्रह। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, महासभा का मुख्यालय कहां पर स्थित है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महासभा का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने अटलांटिक चार्टर पर हस्ताक्षर कब किए थे? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौदह अगस्त 1941 में अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने अटलांटिक चार्टर पर हस्ताक्षर किए थे। तो दोस्तों ये थे वो 40 क्वेश्चन जो एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। संयुक्त राष्ट्र अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है जो हर एग्जाम में कम से कम 5 से 7 नंबर का पूछा ही जाता है किसी प्रकार से। आप खुद जानते होंगे अगर आपने इससे पहले एग्जाम कभी दिए होंगे तो। अगर नए हो, अभी अभी शुरू किया है, तो पुराने साइड पेपर उठाकर देखो किसी भी एग्जाम के, इनमें से कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन आपको मिल ही जाएंगे। ये टॉपिक अच्छी तरीके से याद कर लो क्योंकि ये टॉपिक एग्जाम में आता ही आता है, इसके नंबर नहीं कटने चाहिए। आपका स्कोर क्या रहा कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा, मैं आपका स्कोर देखना चाहता हूं कि आपने कितना स्कोर गेन किया। सभी से निवेदन है जो भी चैंपियंस वीडियो पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन करके ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर दिन भर में 4 वीडियो अपलोड होते हैं। सुबह 6 बजे लाइव मैं खुद आता हूं general awareness साइंस पढ़ाने के लिए, देन 10 बजे वीडियो मिलेगा, फिर शाम को 7 बजे और रात में 10 बजे करंट अफेयर्स चलता है। तो आप पर डे चैनल पर जुड़ सकते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस देखने के लिए होम पेज पर क्लिक कर सकते हैं, वीडियो की प्लेलिस्ट भी है, सेपरेट वीडियो भी है, या कमेंट करके आप हमसे मांग सकते हैं, हम आपको लिंक शेयर कर देंगे आपके कमेंट पर। जो भी आपका कमेंट है ज़रूर शेयर करें, स्कोर जो है जो, जो भी आपने गेन किया है ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहाँ भी रहिए ज़बरदस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।